हलो फ्रेंद्स मैं हूँ दिपिका एंड वेलकम टू कानूनी सोच दोस्तों आज जो लीगल टॉपिक हम आपके लेकर आए हैं वो है ट्रिपल तलाग आज हम इस वीडियो में ट्रिपल तलाग के बारे में पूरी चानकारी जानेंगे और साथी साथ जो से रिलेटेड शायरा आपके पास पहुचे क्योंकि लीगल वीडियोग उसका सिलसेला चलता रहता है तो स्टाट करते हैं दोस्तों ट्रिपल तलाग के उपर इस वीडियो को ट्रिपल तलाग समझने से पहले हम मुसलिम लौ को समझ लेते हैं मुस्लिम लौ के अनुसार जब एक हजबन अपनी व अब तलाके सुन्नत में दो तरीके से तलाक दिया जा सकता है पहला होता है तलाके अहसन और दूसरा होता है तलाके हसन अब इनके वारे में जान लेते हैं पहला तलाके अहसन इसमें दोस्तों जो मुस्लिम हस्बिन होता है वो अपनी wife को अगर उससे separate होना चाता है तो वो एक बारी तलाक बोलते हैं उन्हें उसके बाद वो 90 days का उनका इद्दत पीरेट चलता है उस इद्दत पीरेट में अगर कहीं पर भी कभी भी husband और wife दोनों को ये realize होता है कि उन्हें अलग नहीं होना चाहिए साथ रेना चाहिए तो उनका divorce यानि कि तलाक तलाक नहीं माना जाएगा और उनकी शादी valid होगी वो एक साथ रह सकते हैं इसी में तलाक के सुन्नत का जो दूसरा टाइप है तलाक के हसन इसमें अगर husband अपनी wife को divorce देना चाहते हैं तो वो तीन बार तलाक बोलते हैं लेकिन एक साथ नहीं वो तीन महीनों में तीन बार तलाक बोलेंगे जैसे कि पहले महीने में एक बार तलाक बोला उसके बाद दूसरे महीने में उसके बाद तीसरे महीने में यानि कि एक-एक महिने के gap में तो इसमें भी husband wife को तीन महिने का time दिया जाता है कि अगर उनकी बीश में settlement हो जाए, compromise हो जाए, कोई सला हो जाए और उनका घर तूटने से बच जाए, तो फिर से उनका तलाक तलाक नहीं माना जाएगा और उनकी शादी valid होगी, तो इन दो types में जो तलाके सुन्त के दो types हैं, तलाके अहसन और तलाके हसन, इसमें दोस्तो settlement का scope है, लेकिन जो हम दूसरी type तलाके बिददत की बात करें, तो उसमें settlement का scope नहीं दिया गया है, इसमें दोस्तों क्या होदा है, जो Muslim husband होता है, वो तीन बार तलाक तलाक तलाक, अपनी wife को बोल अब निकाह हलाला क्या होता है? निकाह हलाला में दोस्तों मुसलिम वाइफ को एक सेकंड मैरीज परफॉरम करनी है और सेकंड मैरीज से फिर डाइवोस लेके फिर्म अपने फर्स्ट हजबन से वापस से शादी कर सकती है तलाक के बिद्धत में ही ट्रिपल तलाक दिया जाता है जिसके अगेंस्ट शायराबनो गई थी अब यह शायराबनो का हम केश समझ लेते हैं शायराबनो और रिजवान एहमद 15 साल से साथ रहते थे 2016 में रिजवान एहमद ने शायराबनो को 3 बार तलाक दे दिया इसके अगेंश शेयर वनो सुप्रीम कोट गई और उन्होंने मुसलिम लौकी तीन प्रैक्टिसेस को चैलेंज किया अब ये तीन प्रैक्टिसेस कौन सी थी? पहला था ट्रिपल तलाग, दूसरा था निकाह हलाला और तीसरा था पॉलीगैमी ट्रिपल तलाक और निकाहलाला हम डिसकस कर चुके हैं तीसरा पॉली ग्यामी मतलग की जहां पर मुस्लिम हस्बेंट एक से जादा शादी कर सकते हैं अब जब ये केस चला तो फर्वरी 2017 में इस केस को सुनने के लिए सुप्रीम कोट में पाथ जजजिस की बेंट बिठाई गई इन जजजिस में सारी पार्टी इसकी तरफ से रिटन स्टेटमेंट स्मगवाए तब मुस्लिम बोर्ट का ये कहना था कि ये तीनों प्रैक्टिसिस मुस्लिम रिलिजन का पार्ट हैं इसलिए सुप्रीम कोट को इसमें इंटरफेर नहीं करना चाहिए लेकिन बात में दोस्तों ये डिसाइड हुआ इस ट्रिपल तलाक विमन की फेंडामेंटल राइट्स को वाइलेट कर रहा है यानि कि वो उसके अगेंस जा रहा है उस पर रुकावट डाल रहा है उसकी बाद फाइनली 2019 में पार्लेमेंट ने एक बिल पास किया ये कहते हुए कि ट्रिपल तलाक इलीगल है ये एक पनिशेबल ओफिन्स है जो भी हस्बिन अगर ट्रिपल तलाक तो देते हैं अपनी वाइफ को तो उनको तीन साल की सजा प्लस फाइन कोट के दौरा चार्ज किया जाएगा अब दोस्तो इस बिल में क्या-क्या हैं चीजें वो समझ लेते हैं ट्रिपल तलाक बिल के अंदर ट्रिपल तलाक को ऐक कौगणिजिबल ओफेंस माना गया है और पुलिस बिना वारेंट के उस हस्बेन को तुरंट अरेस्ट कर लेगी फिर उस husband पर trial चलता है यानि कि court case चलता है उस case के दोरान court दोनों parties की तरफ से बयान सुनती है और सब कुछ analyze करने के बाद अगर ये prove हो जाता है कि हाँ उसने triple तलाख दिया है तो husband को 3 साल की सजा हो जाती है प्लस fine उसको pay करना पड़ता है अब इसमें bail के बारे में जान लेते हैं triple तलाख में bail थाने के दौरा नहीं हो सकती bail अगर होगी तो वो सिर्फ से magistrate के दौरा होगी और वो भी उस women को सुनने के बाद wife के बाद सुनने के बाद ही husband को bail grant हो सकती है अगर wife तयार है compromise करने के ले तो ही bail मिल सकती है अब बात आती है maintenance और custody की अगर husband जेल में है तो इस दौरान उसे अपनी wife को और अपने बच्चों को maintenance देना होगा जो भी minor children की custody है वो wife के पास जाती है दोस्तो triple तलाख के again सिर्फ इंडिया ही नहीं बलकि और बहुत सारी countries पाकिस्तान, बांगलदेश, ट्रीलंका ऐसी और बहुत सारी countries में triple तलाख बैन किया गया है तो दोस्तो ये था triple तलाख के बारे में अब हम आज की current city के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तो जैसे कि हम सब परिजित हैं कि 498A के केस में क्या होता है इसमें वाइफ पुलिस थाने में जाके कहती है कि भई मेरे साथ cruelty हुई और इसमें 498A में वो F.I.R. दज करा देती है पती को, घरवालों को, सब को involve करके वो सब को जेल पहुचवा देती है सेम इसी तरह दोस्तो, tripl तलाग में भी हो रहा है Muslim wife क्या कर रही है कि अगर पती से कोई जगड़ा हुआ तो बस थाने में जाके वो ये कह देती है कि मेरे husband ने तो मुझे triple तलाग बोला है और पुलिस क्या करती है उस husband को दुरंद अरेस्ट कर लेती है भले हस्बिन ने ट्रिपल तलाक ना बोला हो लेकिन बस आपसी मदभेद की वज़ा से वाइफ ऐसा आक्चल में कर रही है ऐसे दोस्तों हमारे जानने में कितने सारे केसिस आया हैं जहां हस्बिन पर ताड़े थे मैं यह नहीं कह रही कि हर वाइफ गलत है या हर हस्बिन गलत है लेकिन हाँ जो एक्चल आच की करेंट स्थितिय है वो यही है ट्रिपल तलाक लाया गया था विमिन के उपर जो अन्याय हो रहे थे उस चीज़ पर रोक लगाने के लिए उनको जस्टिस दिलवाने के लिए में रखते हुए आगे का स्टेप लेना है और हमेशा सही का साथ देना है अगर आप मुझसे सहमत है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और आगे अपने फ्रेंस रिलेटर्स में शेयर कर दीजे दोस्तों आपकी क्या रहा है इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरू था इस बाइबस रखते है और हमे मुझसे सहरू लेखते है और आपकी कहारे मुझसे सहरू इस भाइए!